ये आप देख रहे हैं, ये लाल किले की मीनार नहीं है, ये मीनार है लोनी के किले की। हम खड़े हैं लोनी के किले में, लोनी के किले के अवशेषों के पास, बल्कि ये कहना ज़्यादा सही होगा।
यहाँ क्या होता है, सीधा सा हिसाब है, हर जगह का अलग अलग रूल है। जहाँ प्रॉपर्टी अगर मिलती है तो उसको दबोच लो।
पहले क्या था, जमीन की कीमत नहीं थी, अब जमीन की ये बहुत पुरानी है, अब धीरे धीरे किस दिन इधर को गिर जानी है। और जिस जिसका मन करेगा खंबे ले जाने इसके, जिसका मन करेगा गेट ला ले जाके अपने घर में लगा लेने, मतलब जिसका जो मन करेगा ले जाएगा।
वो तो आपको आप खुद ही देख लो ना।
वो उठा ले जाएगा।
और क्या,
यहाँ पे तो जो भी आया बस खाली ये बुर्जी की एक फोटो लेता है और उसके बाद में वही पोस्टिंग डल जाती है अखबार में।
और दिल्ली पे हमले से पहले तैमूर लंग जिस जगह पे रुका और जहां उसने एक लाख हिंदुओं के सर को काट के टीला बनाया, वो जगह भी यही थी। इस इस जगह का इतिहास रामायण से लेके चौदहवीं शताब्दी तक, और बल्कि ऐसा कहा जाए कि बीसवीं शताब्दी तक, मुगलों के आखिरी बादशाह बहादुर शाह जफर तक मिलता है।
ये है पत्थर, ये इनका तो ये देखो, ये आ रही है ना इसके ऊपर, ये आ रही।
हम्म हम्म ये मतलब बाउंड्री वॉल थी।
हाँ, ये कम से कम सात फुट छह फुट चौड़ा था ये।
हम्म
इसमें वो मतलब ये लोग घोड़े वगैरह ये दौड़ाते थे वो।
कि भाई आप ठीक रात के बारह बजे क्या करते हो, ऐसे खुदाई करते हो?
हम्म
ऐसा लगता था जैसे कोई खुदाई कर रहा है, कुछ खोद रहा है। फिर ऐसा लगता था कि कुछ सामान उठा पटक कर रहे हैं। फिर औरतों की आवाज़ें चिल्लाने की, रोने की आने लगती थी, फिर बच्चों की आवाज़ें आती थी।
जिसको मिला चुपचाप मिला उसकी जेब में, जिसे मिला होगा मतलब तो वो तो उसकी जेब में, कोई बताएगा क्यों?
हाँ, जो मानव हड्डियां बताया आपने, मानव हड्डियां मिली है, उसका क्या कभी?
ये मानव हो या जानवरों की हो, तुम यहाँ बोरिंग करने लग जाओ, जो बोरिंग ना होता ना लगा उसमें भी हड्डी निकले।
दोस्तों ये देख रहे हैं आप, इसको देखकर आप ये मत सोचिएगा कि हम लाल किले में हैं या तुगलकाबाद के किले में हैं। हम इस वक्त हैं लोनी में। जी हाँ दोस्तों, लोनी। और ये जो आप मेरे आसपास का एरिया देख रहे हैं, आपको घर बने हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये लोनी का किला है। जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का travel junoon में। मैं हूँ संजय, आज एक नई जगह के साथ, और ये जगह कहलाती है लोनी का बागराणप गांव। हाँ दोस्तों, बागराणप गांव। लोनी शुरू कहाँ से हुआ? देखिए दोस्तों, लोनी का विस्तार होता है, लोनी की स्थापना हुई रामायण के काल में। थोड़ा सा पीछे चलते हैं, थोड़ा सा नहीं थोड़ा ज़्यादा पीछे चलते हैं। रामायण के काल में लवणासुर नाम का एक राक्षस था, उसने इस गांव को बसाया, उसके नाम पर पड़ा ल, उस उस उसी का नाम था लवणासुर। फिर कालांतर में जब लवणासुर का वध हो गया, शत्रुघ्न जी को भगवान श्री राम ने भेजा, क्योंकि वो बहुत अत्याचार कर रहा था लोगों पे, तो उसके बाद लवणासुर का वध हो गया। उसके वध होने के बाद फिर बहुत सालों बाद तेरहवीं शताब्दी में आ जाते हैं। अब तेरहवीं शताब्दी में हमारे यहाँ पर भारत में एक आक्रमणकारी आया जिसका नाम था तैमूर लंग। तैमूर लंग ने दिल्ली पे हमला करने से पहले यहीं पे डेरा जमाया, और यहाँ आते आते उसके सेना में कह लीजिए या उसकी उसकी फ़ौज में कह लीजिए उसने एक लाख हिंदू को हिंदुओं को दास बना लिया था और एक लाख हिंदुओं को आगे लेकर चलना उसके लिए मुश्किल हो रहा था, तो उसने उन एक लाख हिंदुओं का यहीं इसी जगह सर कटवाया और सर कटवा के उनके सरों के टीले बनाया। ये हमने बात की तैमूर लंग की। तैमूर लंग के बाद अब हम थोड़ा सा और आगे आते हैं। बहादुर शाह जफ़र जो कि आखिरी मुग़ल बादशाह हुआ, उसकी बीवी ने तीन बागों का निर्माण करवाया। उन तीन बागों में दो बाग यहाँ से थोड़ा दूरी पर है और एक बाग ये था बाग राणा। इसको बाग राणा इसलिए भी बोलते हैं क्योंकि यहीं पे महाराणा प्रताप ने कुछ समय के लिए विश्राम किया था, कुछ दिन बिताए थे यहाँ पर उन्होंने, इसलिए इस गांव को पहले राणा बाग कहा जाता था और फिर आ, समय के साथ बाग राणा गांव कहने लगे। जी हाँ दोस्तों, ये इस जगह का इतिहास है। और यहाँ लोगों का ये कहना भी है, इस जगह अगर आप थोड़ी सी खुदाई कर दें तो यहीं पे कुछ मतलब थोड़ी सी खुदाई के बाद ही लाल मिट्टी निकलती है। वो लाल मिट्टी जो है वो खून की वजह से है, क्योंकि यहीं पर एक लाख हिंदुओं के सर काटे गए थे। और यही वो जगह है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आज भी अवशेष मौजूद हैं। ये लोनी का आ, कहा जा रहा है कि ये कम से कम पाँच से छः किलोमीटर के एरिया में ये पूरा किला था, जिसको आज आ, पूरी तरह से अतिक्रमण कर लिया गया है। सरकार ने कह लीजिए, लोगों ने कह लीजिए, किसी ने भी ध्यान नहीं दिया, वरना इस किले का इतिहास कुछ और हो सकता था। हमें आज एक और अपने दिल्ली के आसपास एक और ऐसे एक ऐतिहासिक किले को देखने का मतलब मौका मिलता, बट अब सिर्फ उसके अवशेष ही देख सकते हैं हम लोग।
हम जनश्रुति में सुनते आए हैं कि लोनी को लोनकर्ण राजा ने स्थापना की थी इस लोनी की, और दंत कथाओं के अनुसार रामायण में जो प्रचलित है, आज रामायण हमारे पास एक प्रमाणिक प्रमाणिक हेरिटेज, प्रमाणिक एक तथ्य है। मधुपुरी जो आज की मथुरा है उसका पौराणिक नाम जो है मधुपुरी था और उसके राजा थे राजा मधु, और उनकी पत्नी थी कुंभनिशी, और कुंभनिशी के जो पुत्र लवणासुर, वो मथुरा से आके और यहाँ आकर उन्होंने इस लोनी को बसाया। और जब उन्होंने बसाया तो राजा मानधाता हुए, राजा मानधाता रामचंद्र जी के हुए पूर्वज, और वो अजय थे धरती पर। जब उन्होंने पूरी धरती को जीत लिया तो वो स्वर्ग की तरफ उन्होंने आक्रमण किया, ये रामायण में है। स्वर्ग की तरफ जब आक्रमण किया तो इंद्र को लगा कि भाई मेरा इंद्रासन चला जाएगा और इनको कैसे रोका जाए, तो आ, राजा मानधाता को इंद्र ने एक कहा कि भाई आप पूरी धरती के राजा नहीं बन सके, आप स्वर्ग की तरफ चल दिए, पहले धरती तो जीत लेते। तो राजा मानधाता ने कहा कि भाई धरती पे कोई ऐसा बचा ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, इंद्र ने कहा कि नहीं, लवणासुर का जो है आज तक एक छत्र राज है, आ, आप उसे तो हरा नहीं पाए। तो मानधाता ने पता करा कि भाई हाँ लवणासुर है और उसकी राजधानी लोनी है और आ, वो आपका कहा नहीं मानता है। तो वो स्वर्ग रोहण छोड़कर राजा मानधाता लोनी की तरफ आए, मगर लवणासुर शिव की भक्ति करके एक अमोघ त्रिशूल प्राप्त कर चुका था, जिसकी वजह से लवणासुर अजय था, उसे कोई मार नहीं सकता था। राजा मानधाता जो पूरी पृथ्वी जीत चुका था वो यहाँ आकर हारे। लवणासुर ने उनको यहाँ पराजित कर दिया और उस अमोघ त्रिशूल से उन्हें मार दिया था राजा मानधाता को। और ये रामचंद्र जी के पूर्वज थे और उसमें आकर कोई भी लवणासुर को परास्त नहीं कर सका। और फिर आकर रामचंद्र जी के छोटे भाई ने लवणासुर को मारा। यहाँ आकर उन्होंने डेरा डाला और उन्होंने पहले उस चीज को जाना कि लवणासुर की शक्ति क्या है। तो लवणासुर की शक्ति थी अमोघ त्रिशूल, जो शिव की भक्ति से प्राप्त कर रखा था। तो उस त्रिशूल को कैसे दूर किया जाए, तो वो प्लानिंग करी। उस प्लानिंग में उन्हें पता लगा कि सुबह सुबह जब अपने किले से बाहर लवणासुर आता है तो उस दौरान उसके पास वो त्रिशूल नहीं होता है। तो वो पूजा के लिए पुष्प लेने आता है या कुछ विचरण करने आता है, तब उस दौरान वो त्रिशूल को महल के अंदर रखता है और उसी दौरान केवल त्रिशूल उससे दूर होता है। उस अवसर का ही फायदा उठाकर जो है रामचंद्र जी के भाई ने लवणासुर को मारा, क्योंकि उस दौरान त्रिशूल दूर था। अगर त्रिशूल उनके पास होता लवणासुर के पास, तो उन्हें कोई परास्त नहीं कर सकता था। ये एक रामायण का प्रमाणिक है, रामायण में है, ये हिस्ट्रिकल है। और जब ये रामायण में है, लोनी का इतिहास रामायण में है, लोनी के किले का इतिहास रामायण में है, तो आप समझ सकते हैं ये रामायण कालीन धरती है और रामायण से जुड़ा है, तो आप इसकी पौराणिकता को समझ सकते हैं। इसके अस्तित्व को जब हम रामायण से देख रहे हैं तो सरकार को इसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए था। आज अयोध्या को सजाया जा रहा है तो अयोध्या के साथ साथ इस लोनी का भी नाम होना चाहिए था। कहीं ना कहीं सरकार को इस लोनी पर भी ध्यान देना चाहिए था, क्योंकि ये भी रामायण काल से जुड़ा है। अगर ये रामायण काल का जब इतिहास है, उसके इतिहास में लोनी को पढ़ाया जा रहा है, तो रामायण काल के ये जो किले हैं आज सरकार की नजर से क्यों दूर है? ये सोचने का विषय है। सरकार को गंभीरता बरतनी चाहिए। अगर हम हिस्ट्रिकल बात पर आ जाए तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में ये किला मौजूद था। सत्रह सौ नवासी तक ये किला मौजूद था। मोहम्मद शाह ने इस किले को नष्ट कर दिया था सत्रह सौ नवासी में। मोहम्मद शाह ने इस किले की ईंट व सामान्य अन्य सामान जो थे उनको बगीचा और तालाब, यहाँ एक बगीचा है, था यहाँ पर। और ये तालाब जो जितना भी घास फूस दिख रहा है, ये तालाब है, इसकी एक बहुत बड़ी बाउंड्री वाल है।
हम्म
मैं उस बाउंड्री वाल को भी दिखाऊंगा आपको। और वो उसी दौरान की बनी हुई किले के अवशेषों से उसको बनाया गया है, किले के अवशेषों से मोहम्मद शाह ने उसको इस किले का जितना सारा वो था सब मलबा उसकी तालाब की बाउंड्री वाल में लगवा दिया वो सारा।
हम्म हम्म
और कुछ हिस्सा रह गया, गांव अब ग्रामीण उस हिस्से पर आबाद है, बसे हैं। यहाँ से एक सुरंग हुआ करती थी, वो सुरंग ये माना जाता है कि वो लाल किले तक जाती थी, दिल्ली तक वो सुरंग जाती थी।
हम्म
और जब ये लाल किले से भी जुड़ी हुई है और रामायण से इसका जुड़ा हुआ है, और इसने भारत में आए लुटेरों के आतंक को भी बहुत एक मैं ये कहूँगा बर्बरता के साथ झेला है।
हम्म हम्म
आतंक आतंकियों की बर्बरता को झेला है इस क्षेत्र में बहुत गंभीरता। मेरठ यूनिवर्सिटी के इतिहास में इस लोनी को पढ़ाया जाता है, उसकी अपनी हिस्ट्री को हिस्ट्री के स्टूडेंट पढ़ते हैं लोनी।
हम्म
अब यहाँ इसके बारे में आप जो ये अपने इतिहास को, लोनी के इतिहास को आज लोनी वासी ही भुला बैठे हैं, तो उसका कारण है कि इसे गंभीरता से नहीं लिया गया।
ये आप देख रहे होंगे दूर से, वो किला है, वो मीनार सी जो है, गुंबद सी है।
हम्म वो जो एक गुम गुम्बद सा जो दिख रहा है।
यहाँ पे ये जो भी यहाँ पहले जो राज करते होंगे, राजा राजा महाराजा जो भी हो, ये लोग वहाँ पे से देखते थे सब तक, मतलब दूर दूर तक नज़र रखते थे, सैर करते थे, हवा लेते थे ताज़ा।
हाँ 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 हम्म
और ये आप देख रहे होंगे इधर पीछे ये पत्थर, ये पत्थर ऐसे है,
हम्म हम्म ये पत्थर है जी, हाँ जी। हाँ हाँ
ये बिना सीमेंट बिना उसके जॉइंट है।
हाँ
और ये इतना चौड़ा था कि इस पर वो लोग सवारी करते थे घोड़ों की।
हाँ हाँ
और जिस जगह हम खड़े हैं इससे नीचे, इसको बोलते थे वो रानी तालाब, रानी तालाब।
हम्म। इस जगह का नाम रानी तालाब था। हाँ
इसमें पानी पानी इकट्ठा होता था उनके नहाने के लिए।
हाँ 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 ओके। तो आज ही लेकिन कब्जा हो गया तो छोटा हो गया इसका हिस्सा लोगों।
हाँ, अब ये लोगों ने जब उनका वो कहते हैं कि यहाँ धरती पलट हुई थी,
अच्छा। हाँ
तो वो सब उनका राजवाज जो भी था वो सब हो गया।
हाँ
फिर धीरे धीरे कहीं कहीं से लोग आने लगे, वो बसने लगे, इस तरीके से गांव बसता चला गया।
हाँ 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 हाँ
जो पुराने लोग थे वो
हम्म
और ज़्यादा बता सकते हैं।
हम्म हम्म
ये है पत्थर, ये इनका तो ये देखो, ये आ रही है ना इसके ऊपर, ये आ रही।
हम्म हम्म ये मतलब बाउंड्री वॉल थी।
हाँ, ये कम से कम सात फुट छः फुट चौड़ा था ये।
हम्म
इस पर वो लोग मतलब ये लोग घोड़े वगैरह ये दौड़ाते थे वो लोग, राजा महाराजा।
अच्छा, ये ऊंचाई पे रहा होगा, ये नीचे।
हाँ, ये ये तो इसका बहुत भराव हो गया अब, इसका इसका बहुत ज़मीन का बहुत भराव हो गया इसका।
अच्छा। हम्म
और ये सब पूरा वो तालाब था, ये रानी तालाब था ये इसको।
ये ताला, ये रा, रानी तालाब बोलते थे इसको। हाँ,
अच्छा।
इस गांव में इतना खजाना है
हम्म।
लेकिन वो किसी को मिल नहीं सकता।
हम्म
अच्छा।
बहुत नीचे जमीन में दफन हुआ है।
इसे भाई साहब लाखौरी ईंटें कहते हैं।
ये लाखों ईंटें हैं।
ये वही ईंटें हैं जो किले में इस्तेमाल हुई थी।
ये किले वाली ईंटें हैं, ये किले के दौरान की है।
हाँ।
उधर मैं यही देखकर बोला था तेरे को।
और
ये किले वाला ही है, ये ये किले का पार्ट है।
हाँ। हाँ। ये घर भी बहुत पुराना है, I think अस्सी नब्बे साल पुराना घर है ये।
हाँ, ये किले का एक हिस्सा है और मैं किले के मेन हिस्से में लेकर जाऊंगा आपको।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ आप देखेंगे वो महल के अवशेष हैं, नक्काशी वाला
अरे वो ये भी हाँ। गेट भाई साहब मेरे ख्याल में देखो पहले पल्ले ऐसे होते थे, चौखट इसको इस्तेमाल किया गया, जब दोबारा बना होगा तो पल्ला पुराना है, लेकिन मकान में फिर से इसको इस्तेमाल किया गया।
पुराना है। हाँ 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 मेंटेन किया गया दोबारा।
हाँ हाँ, इसको मतलब हटाया नहीं गया यहाँ से।
हाँ, तो यहाँ अगर कुछ समय पहले आते तो मैं महल के तहखाने वगैरह कुछ सुरंग के रास्ते दिखाता। अब ये इसमें से जो पत्थर वगैरह निकले इन्होंने दबा दिए, वो पड़े हैं।
हम्म।
कितना बड़ा पत्थर है।
हम्म।
तो मतलब कुछ इसका नाम भी था कि इस टाइम पे इसको क्या बोलते थे?
जो दीवाने आम होता है जहाँ पब्लिक को सुना जाता है बैठकर,
हम्म।
हम्म।
हाँ,
वो हिस्सा ये पोर्शन था, वो ये
हम्म।
ये वाला
वाला पोर्शन
ये जो हमने जो तोड़ के बना चुके हैं ना जिसको, ये पुरानी राजा
हम्म।
बैठ,
महाराजाओं की जो पूरा जो महल था ना, यहाँ पे यहाँ पर आप खड़े हो तो ये ये टूट टाट के ये ऐसा बना दिया हमने।
ये यहाँ से लेके स्टार्ट होते हैं खेत थे और इससे परे परे स्टार्ट होता है सब महल।
हम्म।
हाँ, यहाँ से जो ये दीवाने आम मतलब जहाँ बैठकर सुनवाई होती है, सुना जाता है या
हम्म।
हम्म।
अपना राजा मनोरंजन का साधन करते हैं, वो ये हिस्सा वो था।
हम्म। हम्म।
और एक हिस्से में यहाँ से एक खुफिया वो रास्ता होता था, एक हिस्सा था यहाँ पर।
ओके। हाँ।
हम्म।
अब वो सब चीजें नष्ट हो चुकी है। जो हाथ से चौड़ाई बता रहे हैं, ये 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 दीवार दिखाई दे रही है, ये ये चौड़ाई उसी दीवार है,
चौड़ाई जो मतलब एक आधी खाट पूरी की पूरी चली जाएगी, पूरी पूरी दीवार है।
अच्छा, जो किले की ही चौड़ाई अभी भी है
अच्छा।
ये
हाँ आप काफी
मेंटेन।
ये वही चौड़ाई है महल की दीवार की।
टाइम देखो, ये यहाँ पे नीट जो मिलेगी लाहौरी नीट मिलेगी। मैं तुड़वा भी तुड़वा चुका हूँ यहाँ से।
हाँ,
अच्छा।
लाहौरी नीट है, छोटी छोटी नीट है जो आपने
हम्म।
अच्छा, आपने कहीं कहीं दिखा पाएंगे?
देख, हाँ दिखाऊंगा मैं आपको।
ये है लाखौरी ईंट, देखिए
हाँ लाहौरी नीट है इस तरह की जो तुड़वा चुका हूँ,
ये
ये ये
छोटी छोटी नीट है।
हाँ, ये
दोस्तों, आइए जानते हैं कि लाखौरी ईंटें क्या होती हैं। लाखौरी ईंटों को बादशाही ईंट, कैकैया ईंट भी कहा जाता है। किसी ज़माने में भारतीय उपमहाद्वीपों में इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। ये सपाट, पतली, लाल पकी हुई मिट्टी की ईंटें हैं। मुगल दौर में शाहजहां के शासनकाल में इन ईंटों को खासी लोकप्रियता मिली। मुगल वास्तुकला में इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। बाद में ब्रिटिश काल में निर्माण के लिए दूसरी ईंटों का इस्तेमाल शुरू हो गया, जिन्हें घुम्मा ईंट कहा जाता था। मुगल भारत की सत्रहवीं से उन्नीसवीं सदी की कई प्रसिद्ध इमारतें इन्हीं ईंटों से बनाई गई हैं। इन ईंटों से दीवारें, झरोखे, जालियां, सजावटी प्रवेश द्वार और भव्य मेहराब द्वार बनाए गए। ये तो हुई इस ईंट की विशेषता, लेकिन अब सवाल ये है कि इन्हें लाखौरी ईंट क्यों कहा गया। आइए ये भी जानते हैं। ये ईंटें गुजरे वक्त में लाखों ईंटों के भाव से बिकती थी, इसलिए इन्हें लाखौरी ईंट कहा गया। तो कैसी लगी ये जानकारी आपको? आइए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। हाँ, उससे पहले एक रिक्वेस्ट भी करते चलें, आप travel junoon चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पर बटन भी दबाएं ताकि आपको हमारी सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें।
बच्चे हैं, अब जो नौजवान हो गए, मगर जो बड़े थे ये इतिहास और उनकी जो किंवदंतियाँ थी उनसे बेहतर कोई नहीं बता सकता था। या फिर जो जांच का विषय रहा, सरकार अगर इस चीज़ पे ध्यान देती तो गांव वालों को बहुत बड़ा बेनिफिट हो सकता था और इस प्रदेश को भी एक अच्छा रेवेन्यू मिल सकता था अगर लोनी पर सरकार ध्यान देती, खासतौर से इस बागरानप पर अगर सरकार ध्यान देती तो सरकार को एक राजस्व प्राप्त होता और ये एक हेरिटेज बन सकता था, एक, एक प्रमुख केंद्र बन सकता था, लोगों के आकर्षण का केंद्र बन सकता था। क्योंकि लोनी एक हिस्ट्रिकल है, लोनी में बागराणप का अपना एक इतिहास है। लोनी को जो जाना जाता है, आज लोनी जो कस्बा है उसका इम्पोर्टेंट जो केंद्र बिंदु था ये बागराणप गांव।
तो जो दीवारें हैं वो आज भी लोगों के घरों में मौजूद हैं।
हाँ, अब तो जैसे जो बनाने करने लग रहे हैं, अब तो वो तहस नहस करने लग रही है, सहस ख़त्म होने लग रही है।
हम्म।
जैसे आने वाले टाइम में इस ये कुछ नहीं पता लगेगा इसका, वैसी सहस ख़त्म होने लग रही है।
अच्छा, दीवार लेकिन अभी भी कहीं कहीं घरों में है।
जी जी, बाजी बाजी जगह देखने को मिल जाएगी। जैसे आपको ये सामने दीवार है अपनी, तो ये।
हाँ।
तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग समरकंद को जीतकर पच्चीस साल की उम्र में उसने एक गरीब तुर्क परिवार का था तैमूर लंग, और उसने समरकंद को जीता तो उसका हौसला बढ़ गया। पच्चीस साल की उम्र में वो समरकंद का बादशाह बन गया, बल्ख का बादशाह बन गया। अमीर तुर्गई उसके बाप थे, पिता थे उसके, और गरीब फैमिली का था, तुर्क परिवार था, मगर उसने एक कबीला बनाया, एक टीम बनाई, और जब उसने समरकंद को जीता, बल्ख का वो बादशाह बन गया, तो फिर उसने रुख करा भारत।
हम्म
तेरह सौ अट्ठानवे में वो उनतीस मार्च उनतीस मार्च को वो भारत में एंट्री करता है, उनतीस मार्च तेरह सौ अट्ठानवे। तो कैथल अस्पंदी के रास्ते वो यहाँ लोनी जमुना के किनारे तक पहुंचा। मगर उससे पहले जब वो भारत में सिंधु के रास्ते जब एंट्री करता है तैमूर लंग, तो जितने भी रास्ते में उसके पैलेस पड़ते हैं, क्षेत्र पड़ते हैं, आते हैं रास्ते में, तो उनको बुरी तरह से बर्बरता से तबाही।
हम्म
वो तैमूर लंग अगर देखा जाए कि वो यहाँ देश को लूटने नहीं आया था, बल्कि देश के साथ साथ देश की संस्कृति को भी लूटने आया था। उसने यहाँ अपार धन तो लूटा ही, मगर हमारे देश की जो सभ्यता थी, संस्कृति थी, उस पर बहुत बड़ा हमला तैमूर लंग ने किया।
हम्म हम्म
हम्म
और उसने तलवार के जोर पर तलवार के जोर पर वो गर्दनें काट दी जो झुकी नहीं, और जो झुक गई उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, वो मुसलमान बने।
हम्म हम्म
हम्म
हमारे यहाँ बागराणब में आज जो जिनको मुस्लिम गुजर बोला जाता है, वो उसी जमाने के लोग हैं, और जो उनके पुरखों ने इस्लाम कबूल कर लिया था।
कर लिया था।
और जो आज यहाँ मुस्लिम से कन्वर्टेड गुजर हैं, नागर परिवार हमारे यहाँ रहते हैं बागराणब में, इनके जितने भी पूर्वज है, दादा परदादा के, उनके नाम मुस्लिम है सब,
हम्म हम्म
हम्म
हम्म
है ना। और जैसे मैं आपको ले गया कालू भगत जी, तो उनके कल्लू खां, मीर खां,
हम्म। तो ऐसा भी है कि मुस्लिमों से हिंदू बने हैं, यहाँ उदाहरण मिलते हैं उनके।
हाँ, मुस्लिमों से हिंदू अब बने हैं।
वो कैसे बने? क्या क्या मतलब ऐसा क्या रहा कि वो मुस्लिमों से हिंदू बन गए?
देखिए, मुस्लिमों से हिंदू तो वो बने हैं अपनी स्वेच्छा से,
अच्छा।
अच्छा।
मगर उनके पूर्वज हिंदू थे।
हम्म
हाँ
वो तैमूर लंग ने जब लोनी पे आक्रमण किया था, तो जिन्होंने गर्दनें झुका ली, झुकाने का मतलब ये था कि इस्लाम कबूल कर लिया।
हाँ हम्म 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 हम्म
जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया तो यहाँ मीर खां की फैमिली है।
हम्म
अब वो मीर खां की फैमिली अब सब गुजर है, और वो मीर खां पहले थे, अब वो हिंदू है सारे।
हम्म। अच्छा, हिंदू बन गए।
अब वो हिंदू जितने यहाँ है, ये मीर खां की फैमिली है।
अब उन्होंने दोबारा कर
मगर मीर खां जो था वो उस समय उसके फादर, उसके तेरह सौ अट्ठानवे में उनके पूर्वज मुस्लिम बने थे।
हम्म हम्म। ओके।
वो मुस्लिम क्यों बने थे? तो उस समय बने थे जब तैमूर लंग आया यहाँ पर।
तैमूर लंग की वजह से।
तो अभी वो लोग हिंदू बन गए हैं?
अब लोग वो हिंदू है यहाँ पर।
अच्छा, अब क्या नाम हो गया मीर खां की फैमिली में?
अब मीर खां की फैमिली का जैसे हम कालू राम भगत जी है, और उनके बच्चे हैं, वो कालू राम भगत जी भी नहीं रहे, अब उनके बच्चे
अच्छा, ओके। वही रहे।
हम्म अच्छा।
हैं चरण सिंह नागर है, भूपेंद्र नागर है, ये सब नागर फैमिली जितनी है ये अब ये जिनके हिंदू ही नाम है सब, और ये हिंदू है, मगर इनके घर में पुरानी मस्जिदें आज भी कायम है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा,
इनके घर में मस्जिदें भी हैं, मगर हाँ, जो इनके जितने पूर्वज जितने यहाँ कब्रें हैं पहले दफनाया जाता था, अब लोग ये जलाने लगे।
मतलब पीर को मानते हैं ये लोग उनको। हम्म। अच्छा अच्छा।
और जो हिंदू रीति रिवाजों से होता है वो होता है। इनके दादा जो अभी भी लोग मौजूद है, इनके दादाओं की कब्रें यहाँ मौजूद है अभी भी, क्योंकि उस समय इस्लामी रीति रिवाज से होता था ये सब चीज, अब ये हिंदू हो चुके हैं।
गांव में से कितने परिवार होंगे जो हिंदू बन गए?
देखिए मोस्टली एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं है यहाँ पर जो कन्वर्टेड ना हो।
हम्म। हाँ।
जितने भी यहाँ पर गुजर हैं वो टोटल कन्वर्टेड है,
हम्म। मतलब वो इस्लाम से हिंदू में आ गए।
हिंदू में। मगर इनके जो रिश्तेदार हैं तो वो रिश्तेदार जो आज भी हैं वो मुस्लिम है।
हाँ। अच्छा।
अच्छा।
जब वो हज को जाते हैं तो वो उनसे मिलने आते हैं। आज भी इनके रिश्ते कायम हैं।
हम्म हम्म
कैराना में जितने मुस्लिम गुजर हैं वो इन सब इनके रिश्तेदार हैं।
अच्छा।
मुस्लिम गुजर फैमिलियां जितनी भी कैराना क्षेत्र में है वो टोटल इनके रिश्तेदार हैं।
हम्म। और यहाँ पे सभी वो हिंदू धर्म को को, को मानते हैं?
ये हिंदू मानते हैं, वो इस्लाम में है।
अच्छा।
और जब वो हज को जाएंगे तो वो इनसे मिलने आते हैं।
वो भी नागर मुस्लिम है, नागर गुजर है?
हाँ, वो गुजर है, वो नागर लिखो या ना लिखो, मगर वो मुस्लिम नाम है सब उनके।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
और वो एक रिवाज होता है मुस्लिमों में कि जब वो हज करने जाते हैं तो अपने पूर्वजों से या लोगों से
हम्म।
हम्म
मिलते हैं, रिश्तेदारों से मिलते हैं, मुलाकात करके
हम्म।
हम्म अच्छा।
जाते हैं। तो जब भी कैराना के कुछ इनके रिश्तेदार होते हैं, रिलेटिव होते हैं, हज करने जाते हैं तो वो इनसे मिलने आते हैं कि हम हज पर जा रहे हैं, तो उनका कुछ होता होगा, रिवाज होता होगा, वो ऐसा है।
हम्म। हम्म। हम्म, जी जी।
अगर ये कन्वर्टेड है, ये टोटल अब हिंदू है।
हम्म।
<coughs> देखिए तेरह सौ अट्ठानवे में उनतीस मार्च को, जब यहाँ उनतीस मार्च को तो भारत में एंट्री करी थी तैमूर लंग ने, मगर जब वो लोनी पहुंचा था तब दिसंबर आ चुका था,
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा।
समझ रहे हैं। तो
हम्म।
हम्म
कितने महीनों के गैप में वहां से वो आते आते आते
हम्म।
हम्म
आते कितनों की तबाही मचाते। वो एकदम नहीं एकदम आया, तूफान की तरह आया और चला गया।
हम्म।
वो मार्च में एंट्री करी उसने और यहाँ लोनी तक आते आते दिसंबर आ चुका था,
हम्म। हम्म।
हम्म
मार्च से दिसंबर।
हम्म।
हम्म
अब हम लोग अप्रैल के महीने में हैं, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर,
हम्म
हम्म, दस महीने पूरे। हम्म।
दस महीने यहाँ उसे सिंध से यहाँ पर लगा आते आते।
हम्म। हम्म।
और उस दस महीने में, क्योंकि हवाई जहाज तो उस दौरान में थे नहीं, है ना,
हम्म।
हम्म हम्म
यातायात के साधन तो घोड़े थे उनके पास, है ना।
घोड़े ही थे बस। हम्म,
और वो जब आए तेरह सौ अट्ठानवे में, तो आप समझ सकते हैं यातायात के साधन और रास्ते नहीं होते थे।
हम्म।
नहीं थे हाँ।
देखिए पक्के रास्ते नहीं थे भाई, सीधे रास्ते, तो आदमी रास्ते तलाश करते करते एक लीक बनाता, तारों को देखकर दिशा तय करता था, वो जमाना था, वो दौर था, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसे आते आते यहाँ पर उसे एक पॉइंट नहीं पता था कि मुझे सिर्फ दिल्ली जाना है और दिल्ली का रास्ता दिशा पूछते हुए जाना था।
हम्म। हम्म।
उसे नहीं पता बीच में उसे क्या मिलेगा, मगर जो भी मिला उसे वो उसे लूटता गया, तबाह करता गया, बर्बाद करता गया।
हम्म। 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 हम्म।
और लोनी ने तैमूर लंग को सबसे ज्यादा झेला और महमूद मारा गया और सारी सेना मारी गई। यहाँ पर ग्यारह दिसंबर को
हम्म
और तैमूर ने ग्यारह दिसंबर तेरह सौ अट्ठानवे को लोनी को जीत लिया था।
हम्म।
मगर ग्यारह दिसंबर ग्यारह दिसंबर तेरह सौ अट्ठानवे में लोनी में हुआ क्या था?
हम्म।
हम जिस जगह बैठे हैं, जिस पैलेस पे बैठे हैं, जिस जगह बैठे हैं, ये ये वो बैटल है, बैटल फील्ड है, वो युद्ध का मैदान है, ये वही परिसर है, वही क्षेत्र है जहां पर लाशें बिछी।
हम्म। हम्म।
हम्म।
और तैमूर ने एक दिन में यहाँ पर ग्यारह दिसंबर तेरह सौ अट्ठानवे को एक लाख आदमी का कत्ल
इसी बाग राण
एक लाख आदमी।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद भी उसने वो कत्ल करने के बाद उनकी खोपड़ियों का टीला बनवाया था, या टीला लगवाया था।
हम्म।
हम्म।
और उस टीले पे, वो जो आज टीला है, लोनी टीला है, टीला लगवाया था। टीला लगवाकर उस पर खड़े होकर उसने दिल्ली को देखा था। उस समय दिल्ली का किला दिखाई दिया था उसको।
हम्म।
दिल्ली का मतलब दिल्ली को देखने के लिए, दिल्ली देखनी है तो दिल्ली को देखा था उसने चढ़कर भाई दिल्ली देखनी है।
हम्म। उस टीले पे चढ़ के हम्म।
तो ये और उस दिन ग्यारह दिसंबर को ग्यारह दिसंबर तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग ने अपने सिपाहियों को एक हुक्म दिया था
हम्म।
कि कोई भी सिपाही कत्ल करने से चूकेगा नहीं। अगर किसी की भी तलवार रुकी और उसने कत्ल नहीं किया तो उस सिपाही को भी मार दिया जाएगा। तो उसके यहाँ पर एक सिपाही ऐसा था जिसने जीवन में एक मक्खी नहीं मारी थी कभी, उसने भी उस दिन दस कत्ल किए थे।
पुराने लोग बताते हैं कि कहीं भी युद्ध चला हो तो वहाँ की मिट्टी लाल निकलती है।
हम्म।
इसी प्रकार यहाँ भी ऐसी है, अगर ये दो चार फुट खोदोगे तो मिट्टी लाल ऐसे ही निकलती है।
अच्छा, इस पूरे ज़मीन में तालाब के अंदर भी खुदाई जब भी हुई है तो मिट्टी लाल ही निकलती
जगह जगह जहाँ भी युद्ध चले होंगे, जहाँ पे भी कत्लेआम हुआ होगा।
तैमूर लंग जब तेरह सौ अट्ठानवे में यहाँ आया तो उसको दिल्ली कूच करना था, क्योंकि दिल्ली का उसने बहुत नाम सुना था अपने सेनापतियों से, बहुत पैसा भी था।
और बहुत पैसा भी था,
दिल्ली की जो सत्ता थी वो पूरे हिंदुस्तान की, मतलब हर बाहर से आने वाले इन्वेडर को, आक्रमणकारी को दिल्ली का ही तख्त दिखता था, क्योंकि उसको लगता था दिल्ली जीत लिया तो लगभग पूरे उत्तर भारत पर उसका अधिकार हो गया।
हम्म। हम्म।
तो जब उसने उन पर हमला करने की सोची तो उसका पहला जो पड़ाव था वो यही था, लोनी का गाँव, लोनी बाग राणप गाँव।
हम्म। लोनी का। हम्म।
यहाँ उसने जब कत्लेआम मचाया, जब उसने लोगों को मारना काटना शुरू किया तो एक लाख हिंदू जो थे वो उसने गुलाम बना लिया।
हम्म।
अब
वो अब वो गुलाम बनाते वहां से लेके आ रहा था जहां से वो आ रहा था पूरा।
धीरे धीरे बनाता हुआ ला रहा था, तो यहाँ आते आते एक लाख हिंदू उसके गुलाम बन चुके थे। एक लाख गुलाम या एक लाख हिंदुओं को लेकर आगे बढ़ना उसके लिए इसलिए भी मुश्किल था कि कहीं वो लोग विद्रोह ना कर दें। तो उसने एक नियम बनाया। उसने क्या किया, उसने अपने सैनिकों को बोल दिया कि जो भी जिस हिंदू का सर काटेगा यहाँ पे, उसकी प्रॉपर्टी, उसका घर, सब कुछ उससे जुड़ी तमाम चीज़ें उस सैनिक को दे दिया जाएगा।
तो इसके बाद सारे सैनिकों ने तकरीबन एक लाख हिंदुओं के सर काट दिए और उनके सरों का टीला बनाया गया। इसीलिए कहा जाता है यहाँ पर कई लोगों के मुंह से जो मैंने सुना कि अगर आप ज़मीन को थोड़ा खोद दें तो नीचे से लाल आ, मिट्टी निकलती है, यानी कि उस ज़माने के यहीं से एक आ, एक सुरंग और बनाई गई है, या उसने बनाई या वो उसके बाद बनी, ये कहानी है कि यहाँ से एक सुरंग जाती है जो सीधा लाल किले पर निकलती है, लोनी टीले।
लोनी टीले पे भी जाती है।
लो, लोनी टीले पर, वो लोनी टीले, हाँ
ये रानी तालाब से एक सुरंग ऐसी भी है, आज तक किसी ने शायद वो देखा नहीं लेकिन सुना है, पहले रही होगी, अब बता बसापत हो गई तो बंद हो गई होगी।
पहले रही होगी बाद में उसका, हाँ हाँ
सीधी लोनी टीले पे जाती थी वो, और वहां से दिल्ली।
हम्म। अब सोचिए भाई साहब, दिल्ली के इतना पास होकर भी लोग इससे अनजान हैं।
ऐसे अनजान है, किसी को कुछ नहीं पता। इवन यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उनको भी बहुत कुछ इतना नहीं पता होगा। उनको ये भी नहीं पता होगा कि शत्रुघ्न जी जो थे वो एक समय यहाँ आए थे।
हम्म।
शत्रुघ्न जी को भगवान राम ने भेजा था यहाँ। इस जगह का एक नाम का एक कारण ये भी था कि यहाँ की जो मिट्टी थी या यहाँ का जो पानी था वो लवणीय था। संस्कृत में लवणीय का मतलब होता है नमक, नमकीन, नमक का काफ़ी काम था, इसलिए इसका नाम बाद में लोनी पड़ा।
यहाँ नमक का भी काफ़ी काम होता था,
और एक नाम इस लोनी नाम का एक पुराना जो इतिहास है वो ये भी है कि लोण करण नामक लोण करण नामक एक राजा थे, उन्होंने इस जगह का आ, बनाया था, तो ये भी कहा जाता है।
ये भी कहा जाता है। हम्म
तो इसका इतिहास छोटा मोटा इतिहास नहीं है।
हम्म।
वो बात अलग है कि भारतीय लोगों ने या सरकार ने, पुरातत्व सर्वेक्षण ने, उन लोगों ने इस चीज़ को संरक्षित नहीं किया, बना के नहीं रखा, वरना ये जितना बड़ा किला होता मुझे लगता है लाल किले जितना बड़ा किला होगा, ये जितने बड़े एरिया में है।
लेकिन ये बात है, लाल किले से पुराना किले क्या किला है ये, लाल किले से पुराने किले के अवशेष हैं।
पुराना किला है ये। देखिए लाल किला तो कब बना है, जब मुगल आए ना, मुगलों के बाद।
हाँ
इसका इतिहास तो आपको रामायण से मिल रहा है, लवणासुर के टाइम से इसका इतिहास मिल रहा है, लवणासुर से मिल रहा है।
हाँ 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 हम्म
फिर तेरह सौ अट्ठानवे से तेरह सौ अट्ठानवे में जब तैमूर लंग आया तब इसका इतिहास मिला।
लगभग पाँच से सात किलोमीटर या दस किलोमीटर तक के हेर फेर में है ये सारा राउंड।
पूरा, हाँ हम्म।
हाँ, तो तेरह सौ अट्ठानवे से या तेरहवीं शताब्दी से जो है वो तो इसका आधुनिक इतिहास हुआ। अगर हम उससे पीछे जाएं और अपने ग्रंथों पे यकीन करें तो मतलब लवणासुर ने इसकी स्थापना की थी। अब रावण के रावण की भी जन्मस्थली यहीं पास में ही है।
बिस बिसरख में उनकी जन।
रावण के जो पिता हुए बिसरख में उनका, हाँ रावण जो पैदा हुए उनकी जो जन्मस्थली बिसरख गांव में हुई।
हम्म हम्म
रावण के जो पिता हुए वो हुए आपके ऋषि विश्वश्रवा, जिन्होंने यहीं गाज़ियाबाद में ही उनका बनाया हुआ शिव मंदिर भी है, जिसे हम दुधेश्वर महादेव मंदिर के नाम से जानते हैं।
हम्म हम्म।
बहुत भीड़ होती है, बहुत लोग जाते हैं। तो इससे हम समझ सकते हैं कि ये मतलब ये सिर्फ कहानी नहीं है, ये हो सकता है बिल्कुल ये सत्य हो सकता है कि सच हो सकता है कि लवणासुर ने ही यहाँ इसको बसाया हो। भाई अभी मुझे भूख लगी है तो ये हमने पनीर मसालेदार बना कर दिए दुकान वाले भाई ने। मुकेश टूथपिक दिखा, टूथपिक। और और ये हमारी टूथपिक है, ये देखो देसी जुगाड़।
देसी जुगाड़।
ये इसलिए दिया है कि पहले आप इससे पनीर खा लो और उसके बाद कहीं आग लगानी हो दुनिया में तो इससे आग लगा देना। माचिस की टूथपिक।
हाँ है तो सही।
ये देखिए लोहा भी है इसके अंदर, लोहे का भी इस्तेमाल किया गया है।
मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये तेरहवीं शताब्दी का किला है, होगा तो ये उससे भी पहले का, बना तो ये उससे भी पहले होगा।
हाँ छप्पे ये भाई न्यूज वाले आए मीडिया।
हम्म
जब उससे पहले के जो शासक होंगे, जो शासन जिन्होंने किया होगा, जो कर रहे होंगे, तो उनके टाइम का बना होगा। लेकिन मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि चलो फिर भी एक बार को मान लिया कि तैमूर लंग जब आया, जब उसने हमला किया, तब भी ये किला होगा।
हम्म हम्म हम्म।
मतलब तेरह सौ अट्ठानवे की बात कर रहा हूँ मैं। और अब ऐसे सिर्फ दो गुंबद इस बागराना क्षेत्र में हमें मिलते हैं, एक ये और एक हमने आपको
और ये लाल किले से भी पुराना किला हुआ करता था यहाँ पे। और इसके लिए भी यहाँ जो गुंबद पे पहुँचने के लिए हमें घर से होकर आए हैं, घर के अंदर हमने एंट्री की, हम छत पे आए और छत से फिर हम यहाँ पे आए हैं। और पूरा तालाब का एरिया है, देखिए ये पूरा रानी बाग बोलते हैं इसको। और अब सिर्फ ये दो ही गुंबद यहाँ बाकी हैं,
दूसरा गुंबद यहाँ से दिख रहा है क्या? नहीं,
दूसरा गुंबद इधर कहीं है, बाएं हाथ पे, इधर लेफ्ट पे कहीं।
नहीं दिख रहा है। हम जिस तरफ से आए हैं वह उस तरफ से आए हैं।
हाँ
हाँ, और दोस्तों ये जो है ये बाग राणा जो ये है, ये ऐसे इनका नाम जो बाग है, ये ऐसे तीन बाग हैं, जिसमें से दो बाग जो है वो मेरठ के एक जागीरदार हुए, उनको आखिरी मुगल बादशाह जो थे बहादुर शाह जफर, उनकी पत्नी जीनत अमान ने बनवाया था। वो दो बाग अलग हैं। बाद में उन दो बागों को अंग्रेज़ों ने बेच दिया एक मेरठ के जागीरदार को, और ये बाग तब तक यहाँ पर इस बागराणा क्षेत्र में, इस किले में तब तक लोगों ने रहना शुरू कर दिया था। तो उसके बाद की आप बसावट देख रहे हैं, और अब तो खैर अवशेष ही बचे हैं। और ये तो पाँच पाँच फुट चौड़ी, दस दस फुट चौड़ी दीवार होगी।
ये तीन थी, एक तो ये है, एक थी उधर, उधर की तो
हाँ ये घोड़े दौड़ने वाली एक द्वाले थी ये।
इस पे घोड़े दौड़ते होंगे।
तोड़ दी।
हाँ हाँ,
हाँ इस पे घोड़े दौड़ते थे, ये उसके लिए थी। वहाँ महल था, पानी का सिस्टम वहां से था।
अब तो इसमें ये बुर्जी बची है, खाली उल्लू, उल्लुओं का घर बन गया और कुछ नहीं, उल्लू
इधर ये तालाब था खाली पीछे बिल्कुल पूरा पूरा ये द्वाल है
उल्लू आते
रहे हुए हैं इसमें।
यहाँ पे,
हैं इधर
हाँ इसमें उल्लू रहते हैं ना अंदर
ऊपर।
आठ आठ नौ फुट चौड़ी द्वाल है पत्थरों की।
हाँ ये जो पूरा राउंड सर्कल है ना, उसमें
हाँ
कहाँ पे भैया?
सिर्फ उल्लू रहते हैं और कुछ नहीं।
ये जो नीम है ना, नीम नीम से ऐसे आठ दस फुट चौड़ी है, पूरे चक्रोड़ सी है पूरी।
हाँ
वहां से
और गेट
ये दीवार,
देखो, उधर से तुमने देखी हो कभी,
ये था, ये जो घर बना हुआ है यहाँ गेट था।
हाँ हाँ, हम देख कर आए उधर, वो पूरी उधर।
इधर भी गेट था कोई किले का?
हाँ यहाँ गेट था बीच में,
जो जो ये घर बने हुए हैं ना,
हाँ
हाँ
जब ये घर बना हुआ ना,
हाँ
ये इसी के ऊपर बने हुए हैं, इतने
ये यहाँ पर गेट ही था इसका।
किले का। हाँ
मोटे मोटे
हाँ
तो
पत्थरों के।
ये गेट था।
तोड़ दिया अभी।
और ये जो नीम खड़ा है इसमें ये कुआं है।
अभी वैसे वो घूम पूरी आ रही, वो घर जाओगे ना तुम
अच्छा
हाँ हाँ
खेत के किनारे,
कुआं है।
हाँ कुआं तो है लेकिन भर गया है।
घूम भी आती काट के अपने खेत में मिला ली, जमीन बढ़ा ली।
हाँ ये दोस्तों कुआं था, देखिए नीम के नीचे।
ये है
हाँ
एक तो कुआं ये इसका, एक कुआं तो वहाँ वो टावर दिख रहा है।
तो एक यहाँ जो था ना वो पानी का स्विमिंग
अच्छा, ये जो पेड़ के नीचे कुआं है।
हाँ, ये पेड़ के नीचे कुआं, पे, पेड़ जो है ये कुएं के अंदर ही है।
स्विमिंग पूल सा बन रहा पानी के, वहां नहाने का रानी इनका।
अच्छा,
हाँ वो तो हमारे सामने भी, अब इस कुएं में पानी हमारे सामने
और ये सामने टावर दिख रहा है, वो जो टावर है,
हाँ,
है।
हाँ,
एक कुआं वहां पर है बंद, लेकिन वो बंद हो गया अब तो, खैर प्रॉपर्टी बना दी वहां पे, इसलिए बंद हो गया।
हम उसमें लटक के एक सी उस पर भी चढ़ जा करे।
तो भाई साहब आप लोग आप लोग की पीढ़ियां कब से इस गांव में है?
हमारे सामने पानी था। हमारे दादा भी एक के ही हैं जन्मे उससे पहले आए हैं
हमारी पीढ़ियां, हमारे दादा यहीं है,
तो दादा परदादा के टाइम से होंगे आप।
सिकरानी से,
सिकरानी मतलब कहाँ से?
इधर कोई गांव था वहां से आए,
इधर गाँव है, ये बदला से आगे सिकरानी नहीं पड़ता।
हाँ, तो भाई साहब बताओ थोड़ा सा और क्या सुना आपने अपने दादा परदादा से इसके बारे में, इस जगह के बारे में?
वहां से
चीजें तो ये हमने खुद नहीं देखी है, दादा परदादा इनकी तो बात दूर, हमारे सामने की बात है। तो ये तो अभी टूटते धीरे धीरे टूटती जा रही है, जितनी
हाँ
अच्छा, ऐसी कोई कहानी है, ऐसा कुछ आपने सुना है कि यहाँ मिट्टी खोदो अगर दो तीन फीट तो लाल मिट्टी निकलती है?
पुरानी होती जा रही है मिट्टी नहीं निकलती, ईंट निकलती है इतनी बड़ी बड़ी,
ये
अच्छा,
इतनी बड़ी बड़ी, ठीक है, कम से कम सवा फुट चौड़ी,
इतनी बड़ी ईंट ऐसी ईंट निकलेंगी और फिर
सवा फुट चौड़ी
हड्डी हड्डी निकलेंगी थोक में,
ठीक है, और ढाई फुट लंबी,
है हड्डियाँ।
हड्डी निकलेंगी थोक में,
ठीक है। और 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 बताऊं, और घड़े भी निकले हैं, जो
कंकाल में निकलेंगे कंकाल।
अच्छा,
घड़े होते हैं ना, घड़े भी निकले हैं इतने बड़े बड़े।
और तुम जब आते ना मजा आ जाता है। यहाँ पे जब तुड़ाई हो रही थी ना,
मजे मजे में खोद दिए हमने, था मजे मजे में खोदते गए खोदते गए खोदते
हाँ,
तो जब तोड़े थे घड़े लिकड़े बहुत, और इनकी खुदाई में भी लिकड़े पहले
गए थे, कहीं तो परत निकलेगी इसकी। तो लास्ट में साड़ी कुछ नहीं निकला, बस खाली उसकी जो हंडला था, हंडला था उसकी पूरी परत निकलती गई, उसे खोद
हाँ हाँ।
तो जो घड़े मिले, घड़े कहाँ गए वो?
टूटे हुए थे, पूरा का
तोड़ के फेंक दिए दबा दिए।
कोई टीम?
पूरा हिस्सा था, पूरा हिस्सा प्रॉपर पूरा हिस्सा नहीं मिला था, छोटा हिस्सा मिला था, जितना खोद रहे थे
हम्म
तो कोई सरकारी टीम नहीं है वो सबको कभी ऐसे
उतने हाथ में टूट रहे। सरकारी टीम ने नहीं खोदे यहाँ तो, जब खुदाई चली थी ना, खुदाई करवाई थी, जो हमारे गांव का प्रधान था उसने कबीले के चक्कर में खुदाई करवाई।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
तो खुदाई के टाइम पे क्या मट्टी काफी खुदी थी, तो नीचे रेतीली मट्टी आ गई थी, और रेतीली मट्टी के साथ साथ में फिर आ गई थी दीवार, जो पहली पुरानी जो दीवार थी ईंटों की, बड़ी वाली जो ईंटें होती हैं, ये तो छोटी हैं, एक होती है बड़ी वाली ईंटें, वो इतनी बड़ी बड़ी ईंटें होती थी।
हाँ हाँ। अच्छा। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
जब वे निकली तो लोग बागों ने, गाँव के लोगों ने क्या काम करा था, काफी चीजें देखी थी गाँव के लोगों ने, अपने घर भी लेके आए ठाके, साबुत ईंट, कोई साबुत ला रहा है, कोई आधी ला रहा है, खूब लाए थे, सबके भीड़ लगी थी।
हाँ।
फिर एक दिन क्या हुआ, हम ऐसे ही खेल रहे थे, क्योंकि रेतीला स्थान था पूरा, जब खोदे तो रेतीला हो गया, अब तो खैर चिकनी मिट्टी है, पहले ये जितना पानी भरा हुआ ना, ये सारा नीचे गड्ढा था, ये कम से कम डबल हाथी डुबाऊ पानी है, पूरा का पूरा डबल हाथी डुबाऊ पानी है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हाँ। अच्छा।
फिर उसके बाद में क्या हुआ, जब उसे हम ऐसी मस्ती खेलते थे, रेतीला तो था ही, अब रेत में ठंडा तो लगता है तो हर कोई खेलने का मन करता है किसी का, खेलते खेलते ऐसी मजे मजे में गड्ढा खोदने लग गए, इनका तू गुफा बना मैं गुफा बना, <laughs> गुफा बनाते बनाते जैसे ही देखा कि हाँ भाई हल्की सी कुछ लग रही है पर मटकेगी, तो खोदना स्टार्ट कर दिया गाँव वालों ने।
हाँ।
हम सात आठ लड़के थे और आराम से मजे मजे उसमें वो, वो तो हड्डियां तो पहले निकलती थी, फिर किसी ने ज्यादा खोदा भी नहीं था ना, हाँ ज्यादा किसी को परमिशन भी नहीं थी।
तो उनके हड्डियाँ वड्डियाँ भी निकली हैं? अच्छा।
मतलब कभी टीम ई एस आई की टीम आई है कभी ऐसी है कोई?
नहीं, ऐसी कोई टीम नहीं आई कभी भी, कोई किसी ने जांच।
कभी कभी किसी ने कोई जांच नहीं की?
जैसे भाई कमाया ऐसी रिपोर्ट हो रहा है।
रिपोर्टर आए कभी यहाँ पे?
तुम तो यूट्यूब के लिए कर रहे होगे रिपोर्टर आए।
यहाँ पे तो जो भी आया बस खाली ये बुर्जी की एक फोटो लेता है और उसके बाद में वही पोस्टिंग डल जाती है अखबार में कि बाबा जमाने की, राजा महाराजा की किले की ये एक लास्ट बुर्जी बची है, इसकी डाल रखी है।
चलो इसने भी फोटो डाली, किसी ने नहीं डाली।
इसकी तो डली हुई है गेट की, तो किसी को किसी ने पहले इतना ध्यान नहीं दिया था ना, इस पे ध्यान दिया था ज्यादा।
हाँ, तो किले का गेट यही यही था, ये जो बना।
यहाँ था गेट इसका, ये जो ये जो मकान बना हुआ है ना जिस पर डिश लगी हुई है, इससे इधर की तरफ जो ये कमरा बना हुआ है ये पूरा नीचे गेट ही था।
हाँ अच्छा, तो तोड़ा उन्होंने, जो बनवाया उन्होंने तोड़ दिया।
हाँ उन्होंने तोड़ दिया।
लेकिन ये चीज़ तो मतलब बचानी चाहिए आप लोगों को, संरक्षित करनी चाहिए।
अरे भाई साहब यहाँ पे यहाँ कुछ नहीं होता।
मिलना क्या है,
यहाँ क्या होता है, सीधा सा हिसाब है, हर जगह का अलग अलग रूल है। जहाँ प्रॉपर्टी अगर मिलती है तो उसको दबोच लो,
पहले क्या था, जमीन की कीमत नहीं थी, अब जमीन की कीमत
हम्म।
सीधी सी बात है।
है तो नहीं ना लोग बाग
यहाँ यही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा।
पहले तो सारी बसापत ऐसी हुई है ना, तू भाई यहाँ रह ले, तू भाई वहाँ रह ले।
बस बस बस।
अब तो अब थोड़ी ना है।
अब पुरानी चीजों को देखना कौन चाहता है? कोई भी नहीं चाहता। हर कोई चाहता है अरे चलो छोड़ो पुराना, जो कल बीत गया तो बीत गया, अब नई चीजें स्टार्ट करो।
लेकिन वैसे लाल किले से पुराना किला है ये।
हाँ लाल किले से पुराना ही है।
लाल किला तो बाद में बना।
ऐसे तो बेतुके होंगे भाई,
लाल किला तो अभी, लाल किला तो पाँच सौ साल ही पुराना हुआ।
हाँ
जरूरी नहीं है ये ये बेतुके हर जगह काफी मिलते हैं ये चीज तो।
हाँ,
यहाँ यहाँ क्या काफी जगह निकलती है ये चीजें तो।
अब इसको भी ये नीचे, इसके जो नीचे था ना, इसके नीचे गेट था
और लाल किला दिल्ली में है भाई, <laughs> यो यूपी में, यूपी में दुनिया भर में निकलेंगी ऐसी चीजें।
यूपी में वैल्यू कम है।
है लाला,
यूपी में कहाँ पता पड़ रही है, थोक में मिलेंगे ये तो।
लाला इसके नीचे गेट था, वो गेट हमने पूरा का पूरा भराव करवा करवा के करा करा के वो पूरा गेट बंद करवा दिया।
अच्छा
इसके नीचे
हाँ इसके नीचे एक गेट था।
अच्छा, ये जो नींव है।
ये जो, हाँ ये जो पूरी की पूरी नींव है ना, इसके नीचे एक गेट था, तो भराव कर करके कर करके वो गेट पूरा नीचे दब गया।
हाँ अच्छा अच्छा, तो आप लोग सोया भी करते थे भाई साहब यहाँ पर? रात को सोए थे मतलब पहले?
हाँ ऐसी बात नहीं है, हवा मस्त चलती है, डरने वरने की कोई वो नहीं है कि बहुत से सोचते ना कि भूत प्रेत आ गए, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है।
भाई मैं तो दिन में भी सो रहा है बचपन में, रात को भी धूप में यहीं सो रहा हूँ।
नहीं नहीं, अब तो
जब मन करे तब भग जाओ आराम से मजे
वैसे भी हम तो मानते ना है,
बसावट इतनी है बहुत।
में।
टेंशन फ्री रहने वाले
हाँ जिसको
हाँ
आदमी है
अगर लगता है ना कि भाई मैं डरपोक हूँ थोड़ा, उसको जरूरत भी नहीं है, खामा का पता चले वो दिमाग के संतुलन बिगाड़ के उधर ही गिर जाए <laughs>
वो
हाँ
हमें टाके लाना पड़ेगा फिर बाद में।
भाई। दोपहरी है ना जैसे, तो दोपहरी में तो हम वहीं बिछौनी बिछाई वहीं लेटते रहे करे परमानेंट, बचपन में परमानेंट।
हाँ, बचपन में।
रात को बारिश पड़ गई, यहाँ एक सो रहे वहां जाकर लेट गए।
यहाँ तो बड़े बधेरे मजे लिए।
मैं तो पूरे बचपन इसी में लेटता हूँ ज्यादातर, ज्यादातर इसी में पड़ा रहेगा।
हम्म
स्कूल से आए, बैग लिया, बिछौनी बिछाई वहीं, याद वाद करना तो करे नहीं, दोपहरी में सो गए फटकार कर।
हम्म, लेकिन अभी ये मजबूत है।
हाँ, पर अब हमारे अंदर उतना दिल नहीं है ना, अब ज्यादा सोचते हैं हम लोग कमाने के पीछे।
अब ज्यादा
पहली बात तो टाइम नहीं होता, फिर जो टाइम मिला लाइट आई रहे, टीवी या फोन में ही लगे रहे।
ये बात सही कहना। हम्म, लाइट भी नहीं थी पहले।
पहले टीवी और फोन कम यूज हो गए ना, लाइट भी नहीं थी, फोन यूज हो, फोन का वो नहीं था।
हम्म
अब टीवी देखा करे शाम को चलक रहा टीवी भी जनरेटर की लाइट ले लग रहे हैं वो या बैटरी चलक रहा, उसी में देखते रह करे।
हम्म
वही शाम को, दिन में क्या करे करे ना तो फिर खेतों में खेलने भग जा करे।
हम्म, अब तो खेत भी नहीं बचे ये।
ये तो अभी अभी खुदाए, हाँ इसको ज्यादा दिन थोड़ा ना, ये दस साल हुई होगी बस।
बट यहाँ इतने पेड़ है, ग्रीनरी है, यहाँ हवा इतनी अच्छी लग रही है ना।
आज यहाँ वो ना बैठा नहीं, यहाँ पे मोर बैठा रह रहा इसकी बल्ली तरफ आज ना यहाँ पे।
हम्म हम्म
ये तो अभी खुदा धर्मपाल की प्रधानी में ही तो खुदा है।
हम्म,
ना तो ये सारे खेत हैं, हस्ती खेत शुरू है, पानी तो कम भरक रहा। पहले वहाँ छोटा तालाब था, इधर तो कभी कभी पानी आकर लहसुन वहसन भोग रहे हैं यहाँ सब।
अब ये भी तो हुआ है कि घर बन गया ना, इस वजह से सपोर्ट इसकी काफी बन चुकी है।
सपोर्ट बन बन चुकी है सपोर्ट।
हाँ, वरना आप देख रहे हो ना
नहीं
हम्म हम्म
जिस हिसाब से उधर से खाली है वो उस हिसाब से गिर जानी चाहिए ये।
हम्म
हम्म
अब इधर की जो सपोर्ट लगी है ना दीवार की, इस
हम्म
इसलिए वो टिक गई है वहाँ।
वजह से टिकी हुई है, क्योंकि ये भी दीवार खत्म है, ये इसकी वजह से तो टिकी हुई है, ये नहीं होती तो ये अब तक चढ़ने
हम्म
चाहे चाचा अंदाजे वाली बात करे, उधर से पहले ही दुआ ली वो, इधर की पहले दुआ नहीं।
पे गिर जाती नीचे। इधर की। अरे नहीं, जैसे यूँ ज्यादा कट गई ना नीचे, ये देखना ये पहले तो पूरी की पू, ये पूरी थी ऐसे।
अरे ये कितनी कट जाए, ऐसे कटेगी, धीरे धीरे कटेगी, टेंशन ना ले।
अब लोगों ने करा भी क्या है, बहुत से लोग क्या करते हैं, इसको बोलते हैं ना कौन सी ईंट बोलते हैं इसको, लखोरी ईंट है।
लाखों, हाँ।
लखोरी ईंटें।
हाँ, तो इसको लोग बाग ले जाते हैं ना अपने किसी चीज में यूज करने के लिए।
हम्म
तो क्या सारी ले जाते हैं?
पुरानी चीजें होती है ना यूज करने के लिए, हाँ भाई इससे सेक लगाओ ये सही रहेगी,
हम्म अच्छा।
अरे चोट में सेक लगाने के लिए होती है बस।
उस चीज में ज्यादातर फायदेमंद होती है, इसलिए ले जाते हैं लोग बाग बतेरे।
हम्म
साबुत चाहिए होती है सबको, टूटी हुई ले ही नहीं जाता।
हम्म आज की थोड़ी ना भाई है, ये बहुत पुरानी है।
हाँ जी,
अब धीरे धीरे किस दिन इधर को गिर जानी है। और जिस जिसका मन करेगा खंबे ले जाने इसके, जिसका मन करेगा गेट ला ले जाके अपने घर में लगा लेने, मतलब जिसका जो मन करेगा ले जाएगा।
वो तो आपको आप खुद ही देख लो ना।
वो उठा ले जाएगा।
और क्या, ऐसे पत्थर तो आपको और हमारे इधर जितने घर बने हुए हैं ना, इतने मोटे मोटे पत्थरों के तो
नहीं झुक भी गए पहले से, पहले से ज्यादा झुक रही है अब। वो उधर देखना अंदर
हाँ
सामने लगेगा अभी तोड़ा इन्होंने
गए बीच में,
हाँ अभी थोड़ा है।
जगियर ने।
देखो मैं दिखाता हूँ दुकान को उधर।
वो मैं कह रहा मैं तोड़ क्यों दिया, इससे तो कहीं ले जा, कह रहा भाई तू ले जाता ले पाड़ ले।
<laughs>
ये तो हमने बच्चों के मारे रख दिए, बच्चे ने बिछा दी है, बंद कर रखा है जाने के लिए, फिर ये बच्चों ने बिछाया।
हो गई है, इधर को झुक गई है।
इधर को झुक रहा है।
हाँ
हम्म
हाँ गैप आ रहा है ना इधर।
हाँ, ये ये झुक गया, ये टूट गया, काफी चीज हुई है ना सर। अब यहाँ था, यहाँ टांगने का सिस्टम था इसका।
अच्छा ये कह रहे हो कि इसके ऊपर जो गुंबद है उसमें उल्लू रहते हैं, तो कभी जाकर देखा ऊपर से?
हाँ, उसमें उल्लू है। हाँ, हमने चढ़ के देखा यहाँ से, जीना वगैरह लगा के पकड़ के तब ऊपर चढ़े थे, लेकिन उसमें मिला क्या, तो तुम्हारे चमगादड़ होती हैं,
हैं? हाँ।
हम्म
चमगादड़ की हड्डी मिली, पक्षियों की हड्डी मिली, छिपकली की हड्डी मिली, वही खाते हैं और क्या करेंगे।
अच्छा।
हम्म
हाँ।
हड्डी तो अभी भी भतेरी मिल जाएंगे, लेकिन चढ़ने वाला सिस्टम अपने है नहीं ना सही से।
हम्म।
नहीं बट मेरे को वो भी है ना कि यहाँ पर भी खुदाई में भी अगर हड्डियाँ मिली हैं मतलब तो है, इतिहास तो रहा है।
तो भाई साहब कभी कभी कोई जो घर टूटा होगा आसपास, हाँ वहाँ गए हैं अभी, जो घर टूटने कभी यहाँ पे कुछ मिला उनके अंदर से, कभी ऐसी कुछ बात आपको सुनाई पड़ी यहाँ पे गांव में?
ये दूसरी बुर्जी थी, ये दूसरी बुर्जी थी यहाँ थी पास में। हम्म हम्म ना सुनने को तो देखिए बहुत चीजें मिलती है।
अगर ये बना हुआ होता ना
कोई कहता है कि भाई वो मिली थी, एक हंडिया मिली थी, जेवर की हंडिया मिली थी,
तो इसकी भी केयर अच्छी होती, अगर बना हुआ होता किसी
हाँ
ठीक है।
का पर्सनल।
कोई कहता है कि हाँ भाई हमने खोदा था, मकान बनाया था, हमारे को एक सोने की ईंट मिली थी।
हाँ
सोने की ईंट की बताते हैं कि उनको गवर्नमेंट ने जब्त कर लिया था, क्योंकि आपस में लड़ाई हुआ है, घर में कलेश हो गया ना कि नहीं यार मैं लूंगा मैं लूंगा, तो इसी चक्कर में पता चल गई उनको गवर्नमेंट को, तो ले गए उठा के।
हाँ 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 मतलब सही में मिली थी।
अब ना उसकी रही। हाँ बताते हैं कि एक ईंट मिली ही,
हम्म।
जिसको मिला चुपचाप मिला उसकी जेब में, जिसे मिला होगा मतलब तो वो तो उसकी जेब में, कोई बताएगा क्यों?
हाँ। जो मानव हड्डियां बताया आपने, मानव हड्डियां मिली है, उसका क्या कभी?
ये मानव हो या जानवरों की हो, तुम यहाँ बोरिंग करने लग जाओ, जो बोरिंग ना होता ना लगा उसमें भी हड्डी निकले।
हाँ।
पहले क्या होंगे राजा महाराजाओं की टूटी फूटे जो गाड़ दिए जमा कर दो, ऐसी रहना है। यहाँ पे जो किसी का लिखड़ा होगा तो वो गुप्त रूप से ही होएगा, किसी का आज तक खुलासा नहीं हुआ यहाँ जी।
एक आप सोने का या किसी भी जवाहरात का,
जैसे फिल्मों में ना दिखा दें एक तरीके से मटका लिखड़ा, और उसमें हमें तो हमने तो खाली देखा, क्या पता किसी को भरा मिला हो यार, सिंपल सी बात है यार, या नहीं।
नहीं नहीं नहीं, ये सही है आपने।
पर यहाँ महल वहल सब है, जिस काफी खुदाई हुई है सब।
तो क्या क्या निशान आपकी जानकारी में है जो तोड़े गए हैं अभी हाल के वर्षों में, दस साल पंद्रह साल में?
यहाँ वाला महल तोड़ा गया बस, जिसमें स्विमिंग स्विमिंग पूल था वो।
यहाँ दरवाजा था सामने
दस साल से ज्यादा हो गए पता है,
वो,
हाँ लौकी का मकान बना है। हाँ यार बारह प...
दस साल से ज्यादा हो गए,
मेरे शादी कितने बाद
पंद्रह साल के आसपास हो गए इसको।
है? नहीं मेरी शादी का तो बाद टूटा था शायद ये,
तो यार देख तो ले चौबीस चल रही है।
और हाँ तो दो हज़ार दस में टूटा होगा, तेरह साल पहले
तो ये गेट था यहाँ पर, गेट उन्होंने तोड़ दिया।
गेट।
क्या था मतलब क्या
अरे गेट टाइप का ना जिस पे हम चढ़ गए खेल लगे।
ए वो स्विमिंग पूल वो उनका राजा महाराजाओं का।
ताल था? अच्छा ताल टाइप का था, उन्होंने तोड़ दिया वो।
हाँ उसका पानी का सीधा जैसे एक तरह से कुएं में से पानी ले जाने के पाइप की फिटिंग, और जितनी भी काम है ना, यानी कि कुएं से जो पानी जाना सप्लाई होनी वो वहाँ था
हाँ हाँ। अच्छा, और कोई है निशानी जो तोड़ी गई हो आपके उसमें जानकारी में?
ना, यही था हमारे सामने तो।
एक है, ठीक है।
हम तो बचपन में ही,
आपने उधर बताया कोई घर बनाया है तो मिला था कुछ अभी?
अरे पता ना दुनिया के बने हैं यहाँ तो, क्या पता क्या लिखड़ा, किसी के मटके पटके लिखड़े करे, किसी के कंचे भरे हुए हैं, किसी के कुछ, और खास तो कुछ देखा ही ना, सुने सुने जाता, हकीकत तो ही हुआ, सिंपल सी बात ही है।
हम्म। <laughs> क्या बता। हाँ। हम्म।
कहीं आना जाना है नहीं, टेंशन फ्री रहो ना किसी को टेंशन दो, सिंपल बात ही है।
हाँ। नहीं सही बात है। आप लोग
और भाई किसी को मिलेगा तो बताएगा क्या यार, तुम कैसी बात कर रहे हो, तो बताएगा कौन गांव में?
नहीं, गांव में बातें फैल जाती हैं थोड़ी सी फिर भी। हाँ ये है या
गांव में कम फैलती है बातें, इस बात का ध्यान रखना, गांव में टोका टाकी ज्यादा है। हाँ अगर आप यहाँ से किसी को लेकर जाओगे ना तो रास्ते में एक दो बड़ी बुढ़ी मिलेगी या बुढ़ा मिलेगा, वो पहले रोक ले, हाँ भाई किसका बालक है।
हाँ
गाँव में ऐसा होता है, ऐसा नहीं है कि वहाँ भाई तेरे यहाँ की लिकड़ा बता, ऐसा कुछ नहीं होता, जो तेरा भाई तेरा है।
हाँ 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 हाँ।
तो दोस्तों हम लोग इस वक्त खड़े हैं लोनी के बाग राणप गांव में और हमारे साथ है सोनू भाई साहब। और सोनू जी ने यहीं पर अपना जीवन अभी तक का सारा जीवन, मतलब कि पैदा भी यहीं हुए हैं, ये बता रहे हैं कि अस्सी साल पहले इनके पूर्वज यहाँ आ गए थे और तब से यहीं पर, मतलब फिर इनकी इनका जन्म और पढ़ाई लिखाई सब कुछ यहीं का है। तो हम इनसे पूछेंगे, इनसे जानना चाहेंगे कि यहाँ पे आपको मतलब जो ज़्यादातर समाज है, ज़्यादा जो बिरादरियाँ हैं, तो कौन कौन सी बिरादरियाँ यहाँ पर ज़्यादा हैं, मतलब जो रहती हैं?
यहाँ पे कुछ ज़्यादा तो मात्रा में तो गुजर है, फिर उससे थोड़ा जाटव है, कश्यप भी है, और हम नायक समाज एक बोले तो बंजारा समाज, उसी में से बोलते हैं हम, कुछ नायक बोल देते हैं और कुछ बंजारा समाज।
ओके, जाटव है, ओके, ठीक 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 है। तो ये शिव मंदिर है, ये तो फिर सबके लिए ही, मतलब सबके लिए।
हाँ, ये सब के लिए यहाँ मंदिर, इस गांव के चार मंदिर हैं।
अच्छा,
इससे जो बड़ा माना जाता है गांव का मंदिर वो मेन रोड की तरफ है, इसी गली में आगे जाके लास्ट में।
हाँ, अच्छा, लोनी का जो मेन रोड है।
नहीं, वो तो दो मंदिर तो वो अलग है, बड़े बड़े मंदिर, हनुमान मंदिर लोनी तराई पे और माता मंदिर का शिव मंदिर, वो तो दो बड़े बड़े मंदिर अलग है।
अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ, हम्म,
इस गांव का जो मंदिर है शिव मंदिर, एक थोड़ी सी आगे गली में जाके लास्ट में जाके वहाँ पे जो गांव का मेन मंदिर है।
ओके, ठीक। तो मतलब
और दूसरे नंबर में मंदिर हमारा ये है पुराना शिव, ये भी शिव मंदिर है।
शिव मंदिर ये वाला, ओके,
एक इधर है, उसको बोलते हैं बंगाली मंदिर, वो, वो उसको हनुमान मंदिर है वो।
अच्छा, ओके। और ये इनकी मूर्ति है, ये इनके बारे में कुछ बताइए।
ये इनकी बात करें तो ये है बाबा मोहन राम जी खोड़ी वाले, राजस्थान में इनकी क्या नाम जोत के दर्शन किए जाते हैं।
अच्छा अच्छा,
और हर महीने की जो पूर्णिमा के बाद जो दो जाती है उन पे इनका मेला भी बहुत लगता है, लाखों करोड़ों आदमी वहाँ पे जाता है राजस्थान।
हाँ, राजस्थान में किस जगह?
ये राजस्थान शुरू ही होता है तो वहाँ थोड़ी सी आगे मुझे याद नहीं आ रहा,
अलवर,
हाँ ठीक है।
मिलकपुर, मिलकपुर मिलकपुर गांव में धारूहेड़ा, धारूहेड़ा से मिलकपुर, मिलकपुर से सबसे पहले वहीं से ही स्टार्ट होता है, मिलकपुर से ही इनका, वहीं से इनकी परिक्रमा स्टार्ट।
मिलकपुर गांव में इनका मेला लगता है, धारूहेड़ा। हाँ हाँ,
कुछ लोग वो कहते हैं ना पेट वाली, हाँ हाँ, वो उसको ऐसे जाते हैं, मतलब अच्छी इनकी, मतलब वो है बहुत अच्छी, जैसे खाटू श्याम जी की है, राधा कृष्णा की है, ऐसी इनकी वहाँ पे ऐसा है।
दंडवत करते हुए जाते हैं, दंडवत करते हुए जाते हैं। हाँ, मान्यता है काफी। हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया। अच्छा, मुझे ये बताइए फिर इस गांव में आप इतने साल से रह रहे हैं तो क्या मतलब क्या चुनौतियां हैं, मतलब हॉस्पिटल्स हैं क्या? क्योंकि ये मेरे ख्याल से गाज़ियाबाद या यूपी की बहुत बड़ी नगर पालिकाओं में से एक है लोनी इस वक्त। तो यहाँ आपको अभी भी आ, मतलब बेसिक सुविधाओं के लिए क्या मतलब आपको जूझना पड़ रहा है, या हॉस्पिटल, स्कूल्स ये सब हैं, कैसे हैं?
देखिए स्कूल तो यहाँ पे दो है सरकारी, एक आठवीं दसवीं तक, दसवीं तक या बारहवीं तक शायद हो ही जाएगा, दसवीं तक है, बारहवीं तक भी बात चल रही है।
अच्छा, हम्म हम्म, बाग रानप गांव की बात कर रहे हैं ना अभी?
हाँ हाँ, इसमें सरकारी प्राइमरी स्कूल है, पढ़ाई भी अच्छी है, और एक हॉस्पिटल भी है, उसको क्या बोलते हैं, डिस्पेंसरी लोनी।
ठीक है, हाँ, ओके, अच्छा, हाँ, डिस्पेंसरी,
वो एक तो पूरी लोनी की वो हो गई, और जो हमारे गांव की एक छोटी सी वहीं सरकारी स्कूल के पास में ही है, पूरी लोनी के इलाके की तो हाँ वो तो बड़ी वाली उधर है, हॉस्पिटल है वो सरकारी में, डिलीवरी वगैरह सब होती है,
हाँ हाँ, पूरे लोनी पूरे लोनी इलाके की सिर्फ एक ही डिस्पेंसरी है। अच्छा,
और अस्पताल होगा, बड़ा अस्पताल।
ओके,
बड़ा अस्पताल है। और बाकी छोटी मोटी अगर गांव की दिक्कतों के लिए सरकारी स्कूल के बराबर में डिस्पेंसरी बनाई है।
हाँ। और अब जैसे यहाँ तो मतलब मेरे को पानी निकासी की जगह बहुत कम नजर आ रही है, तो कैसा है यहाँ?
हाँ, पानी का तो पानी का तो यही पूरी लोनी का पानी एक ही तालाब, इसमें जो आपने देखा इसी में आता है।
इसी में, इसी तालाब में आता है जो हमने अभी देखा है।
हाँ हाँ हाँ, इसी में आता है।
तो इस इलाके में तो बहुत पानी भर जाता होगा।
तो आप आपके सामने सबने सब कुछ देखा है आपने, जैसा भी है।
हम्म,
ये वैसा क्या बन रहा है?
ये देखो अभी तीन मूर्ति हमने भी पिछले साल स्थापना करी थी सभी गांव वालों ने मिलकर के, और अब सभी की इच्छा है गांव वालों की कि राधा कृष्णा की मूर्ति भी लगाई जाए।
हम्म हम्म
अच्छा,
और अब पाँच अप्रैल आ रही है कश्यप जी की जयंती का, कश्यप जयंती,
कश्यप जी की जयंती का,
हम्म
जो भगवान सूर्यदेव के पिता है महर्षि कश्यप जी, उनकी यहाँ पे मूर्ति स्थापना थी, तो वो किसी कारण बस वो खंडित हो गई थी,
ठीक है। हाँ हाँ, महर्षि कश्यप, हाँ हाँ, अच्छा,
हम्म
तो हमने गंगा जी में उनका वो करा दिया।
हाँ हाँ,
अब उनके लिए ही यहाँ पे इसी प्रकार मंदिर बनेगा, राधा कृष्णा जी, महर्षि कश्यप और महादेव।
राधा कृष्णा जी का। अच्छा अच्छा, तो फिर कश्यप जी का दोबारा से आप मतलब स्थापित कर रहे हैं, और शिव जी का और राधा कृष्णा जी का।
हाँ हाँ दोबारा, हाँ ये उसी के लिए स्थान बन रहा है।
ठीक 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 ठीक।
चलो भाई, thank you so much, thank you.
People का पेड़ दिखा रहे हैं।
पीपल का पेड़ बहुत पुराना है शायद, जब हम छोटे से थे ये डाले तब काटे थे, ऊपर वाले दो डाले हैं, एक तो वो वो डुंडला है पूरा, और एक ये ये पेड़, ये दो पेड़ थे, एक यहाँ पे था एक इसके बराबर में था,
हाँ, अच्छा, हाँ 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 हाँ,
हम्म
अच्छा,
तो ये पेड़ समाप्त करने के लिए काटे थे वो दो डाले,
हाँ हाँ,
हम्म
लेकिन ऊपर वाले की है
दोबारा हो गया,
हम्म
जाकर आके सही मार सके ना कोई,
सही बात है।
हम्म
वही वाला हाल। आज देखो वहां से वहां तक पहुंच गए पिछले लगभग पंद्रह बीस साल में।
ये जो बाउंड्री वाल है तालाब की बनाई गई थी, महल के अवशेषों को तोड़कर जो सत्रह सौ नवासी में मोहम्मद शाह ने करी बाउंड्री वाल करवाई सत्रह सौ नवासी में।
हम्म हम्म हम्म
ये ये बाउंड्री वाल जा रही है और ये जितनी आबादी है इस तालाब के अंदर आबाद है अभी।
हम्म हम्म
ये बाउंड्री वहाँ लास्ट कोने तक जब आप मंदिर पर गए थे उस मंदिर पर
हम्म
ये वही रानी तालाब है।
है ये सब रानी तालाब।
हम्म
तो रानी तालाब की बाउंड्री है।
अच्छा
हम्म हम्म
कुआं था एक, और ये पेड़ कुएं में से है,
अच्छा
हम्म
प्राचीन है ये ये पेड़ प्राचीन है और ये कुएं में से पेड़ है।
हम्म
जो कुआं है इसका हिस्ट्री बताऊंगा मैं, इसलिए आप आप शूट कर लीजिएगा।
हम्म ठीक ठीक। हम्म ठीक।
बहुत बड़ा पत्थर जहाँ से मेरी हिस्ट्री की शुरुआत हुई इसे जानने की।
अच्छा,
हम्म
यहाँ वो पत्थर इसमें फिक्स था पेड़ के अंदर, और मैं उस पर आके लेटा करता था,
हाँ,
हम्म
अच्छा,
उस पर आके लेटा करता था। और पीछे मंदिर था ये, यहाँ सारे खेत थे।
हाँ,
ये बाउंड्री वाल पे इधर ये वो बाउंड्री वाल थी तालाब की, कुआं था इधर, और वो पत्थर है।
हम्म हम्म,
हम्म
समझ रहे लोगों ने इसे आस्था का विषय बना लिया। अब अब ये राम राम भाई, ये वो पत्थर है, इसे कटाई छटाई हुई, काफ़ी चौड़ा था।
हाँ हाँ
अब इसे शनिदेव बना दिया लोगों ने और कूद रहा है।
हाँ,
ये वही लाखों पत्थर है, ये पुराना है, हिस्ट्रिकल है, और ये पत्थर पेड़ के अंदर फिक्स था कभी।
तो उस दौरान जब कॉलोनाइजर कॉलोनी यहाँ काट रहे थे, थोड़ी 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 कॉलोनियाँ, एक इक्का दुक्का मकान बनने शुरू हुए।
हम्म।
उस दौरान मैं एक जगह बैठा था, तो चार व्यक्ति एक तरफ बैठे, उनका अपोजिट साइड वो देख रहे थे और मैं उनसे अपोजिट साइड देख रहा था।
हम्म।
तो एक बाउंड्री वाल थी और उसकी ओट थी, एक मकान बन रहा था, निर्माण चल रहा था। तो दूसरी तरफ एक निर्मित मकान था, एक निर्माणाधीन मकान था, एक बाउंड्री वाल थी। यानी वो ऐसा ऐसी जगह थी कि आगे कोई रास्ता नहीं था एक व्यक्ति आर पार जा सके।
हम्म।
तो मैंने एक व्यक्ति को लंबे चौड़े कद के, असामान्य कद का एक व्यक्ति देखा, बुजुर्ग, और वो कपड़े पहनना था बिल्कुल, आप समझ लीजिए मेरे सफेद कपड़े हैं मगर ये सफेद कपड़े भी कुछ नहीं है, वो बिल्कुल चमकदार कपड़े, चांदी जैसे कपड़े पहने, वस्त्र पहने, और वो आ रहा था सामने से।
हम्म।
मैंने उसको देखा, मुझे लगा कोई बुजुर्ग है, जा रहा है, तो मैंने उसे जब गंभीरता से नहीं लिया, मगर मैं गंभीर कब हुआ कि वो व्यक्ति आता है और उन दो मकानों के बीच में चला जाता है।
हम्म। हम्म।
जब उन दोनों मकानों के बीच में वो चला जाता है तो मुझे लगता है कि वो लघु शंका के लिए गया है, बुजुर्ग है, लघु शंका वगैरह के लिए गया है। तो मैं उसे काफी देर तक मतलब नजरअंदाज करता रहा।
हम्म।
फिर देखा मैंने वो व्यक्ति नहीं आया, क्योंकि आधा घंटा हो गया। मैंने कहा ये व्यक्ति यहाँ जाकर लघु शंका करने गया, वो दीवार से कूद कर नहीं जा सकता, मकान के अंदर नहीं घुसा वो, ऐसा कोई पैलेस नहीं, ऐसा कोई रास्ता नहीं जहाँ से हो जाएगा, रास्ता एक ही है, वो आया है जिस रास्ते से है वो जाएगा भी उसी रास्ते से।
हम्म। हम्म।
तो व्यक्ति गया कहाँ पर, क्योंकि सामने मैं ही हूँ और वो सिर्फ मकान की ओट हो रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं उठकर गया और उस ओट पे देखने गया कि वो बुजुर्ग वहां कर क्या रहा है।
हम्म।
तो मैं हैरान हुआ, आश्चर्यचकित हुआ कि वो बुजुर्ग वहां मुझे मिला नहीं।
हम्म।
मैंने कहा रास्ता कोई नहीं जाने का, दाएं बाएं से वो बुजुर्ग कहाँ लोप हो गया, कहाँ गायब हो गया।
हम्म।
मैंने वो चार व्यक्ति और बैठे थे, उनसे पूछा कि भाई आपने उस बुजुर्ग को देखा?
हम्म।
मैंने कहा हमने तो किसी बुजुर्ग को नहीं देखा। आपने आते हुए नहीं, आपके सामने से वो बुजुर्ग आ रहा था, आपने हमने नहीं देखा। तो मुझे ऐसा मानने चीजें मैं मानने लगा कि मुझे लगा हो सकता है, मगर उसके बावजूद उसके बाद क्योंकि वहाँ खाली मकान थे और मेरा अपना एक मकान मैंने बनाया था, तो वो वहाँ मैं अकेला रहता, अकेला।
हम्म। अच्छा।
अब मैं अकेला रहता था, पढ़ता था मैंने, मतलब और परिवार से अलग वो इसलिए अकेला कि भाई मैं शांति से पढ़ूंगा, पढ़ाई लिखाई करूंगा, तो इसलिए मैंने वो अकेला पढ़ा।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ आबादी नहीं थी। तो फिर मुझे रात को अजीब अजीब आवाज़ें दीवारों में से सुनने लगी।
हम्म।
तो मकान के पिछली तरफ दो परिवार और रहते थे, कम आबादी थी, मतलब दो परिवार थे।
हम्म।
तो रात को, ठीक रात को बारह बजे के आसपास खटपट की, रोने की, औरतों की चिल्लाने की आवाज, बच्चों की आहट वो आने लगी।
हम्म।
मैं सोच सोचता रहा पड़ोसी आपस में झगड़ा कर रहे हैं, कुछ झगड़ा हो रहा होगा, विवाद हो रहा होगा।
हम्म।
तो मैं नजरअंदाज करता रहा, नजर।
मुझे ऐसी ऐसी आवाज़ें आने लगी, मुझे हैरत में डाल दिया।
हम्म।
और फिर मैंने एक दिन पड़ोसियों से सवाल किया जो पिछली तरफ थे कि भाई आप ठीक रात के बारह बजे क्या करते हो, ऐसे खुदाई करते हो?
हम्म।
हम्म।
ऐसा लगता था जैसे कोई खुदाई कर रहा है, कुछ खोद रहा है।
हम्म। हम्म।
फिर ऐसा लगता था कि कुछ सामान उठा पटक कर रहे हैं। फिर औरतों की आवाज़ें चिल्लाने की, रोने की आने लगती थी, फिर बच्चों की आवाज़ें आती थी।
हम्म।
तो मैंने कहा भाई ऐसा क्यों मार पिटाई, क्या भाई आप अपने फैमिली में ऐसा कुछ करते ना? हम तो कुछ नहीं करते, हमें आवाज़ सुनाई देती, हम सोच रहे हैं आप कुछ कर रहे हैं यहाँ पर।
अच्छा,
तो मैं तब मुझे लगा कि वो अकेले आवाज़ मुझे नहीं सुनाई दे रही, वो सबको सुन रहे हैं, पर सवाल कोई किसी से नहीं कर रहा है,
सबको दे रही है।
हम्म।
अच्छा।
सवाल कोई किसी से नहीं कर रहा है।
हाँ हाँ,
फिर मुझे मेरे एक संतुष्टि हुई कि नहीं नहीं, ये बातें केवल मुझे ही नहीं महसूस हो रही, सबको महसूस हो रही, पर इस पर कोई चर्चा नहीं करना चाह रहा है, है ना।
सबको महसूस हो रही है। सब उसको डर कहें या ये सोचे कि हाँ मतलब सबको वो एक्टिविटीज लग रही होंगी
तो तो
हाँ हाँ,
कि कुछ तो हुआ था या इस जगह।
आपको क्या लगा वो वो आवाज़ें क्या थी या क्या था वो आदमी जो गया गली में आया नहीं लौट के, वो कौन था आदमी?
देखिए मुझे लगता है कि वो जो बैटल हुई तैमूर लंग के दौरान,
हम्म।
हम्म।
सामूहिक कब्रें हैं, सामूहिक रूप से मारा गया लोगों को,
हम्म।
हम्म।
औरतों को, बच्चों को, तो मुझे लगता है ये उन औरतों बच्चों की वो आवाजें थी जो मैंने महसूस की, और कुदरत ने मुझे ऐसा मौका दिया उन्हें महसूस करने का, इसलिए मैंने इस हिस्ट्री को बहुत खंगाला।
हम्म।
हिस्ट्रिकल पैलेस है बागराणा, और मैं चाहता हूँ कि भारत सरकार इस तरफ ध्यान दे।
हम्म।
मेरी अपील है इस वीडियो के माध्यम से, भारत सरकार इस तरफ ध्यान दे, पुरातत्व विभाग को एक्टिव करे।
हम्म। हम्म।
बहुत चीजें हिस्ट्रिकल है यहाँ पर मिलेगी, और मैं समझता हूँ राणा को अपने स्तर से एक नए खोजकर्ता की आवश्यकता है। भारत सरकार खोजकर्ता बने, इसको इसके इतिहास को दोबारा से खंगाला जाए, खोजा जाए, और इसमें बहुत से अध्याय जुड़ेंगे जो देश और दुनिया के काम आ सकेंगे।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो देश और दुनिया को इतिहास की कुछ नई बात जानकारी सामने आ सकती है। और मैं समझता हूँ कि अभी भी देश और दुनिया के इतिहास में बहुत से अध्याय जो है अधूरे पड़े हैं, उनमें से एक ये अध्याय बागराणा का भी है, और इसको उसमें जोड़ा जा सकता है।
हम्म।
भारत सरकार को इस पर मैं अपने उत्तर प्रदेश सरकार को भी कहूँगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश के जनपद गाजियाबाद का ये नगर है, लोनी शहर है, और इसकी खूबसूरती बढ़ सकती है और ये देश की खूबसूरती बढ़ा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो रेवेन्यू राजस्व के भी नज़रिए से ये एक बहुत बढ़िया पैलेस साबित हो सकता है। अगर इस सांस लेते रहे, अंतिम सांस गिन रहे इस किले के अवशेषों को संरक्षित करने का प्रयास किया जाए, इस तालाब को एक पिकनिक स्पॉट बनाया जाए तो ये नगर के लिए भी कामयाब है,
हम्म।
जी
है ना, और नगर को भी बेनिफिट देगा, राजस्व भी देगा और यहाँ एक सुंदरता आएगी और मैं समझता हूँ यहाँ गांव वालों को भी एक विकास का एक नया रास्ता मिलेगा।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो मैं धन्यवाद करता हूँ आपका भी, आपने अपना कीमती समय इस महत्वपूर्ण शिविर के लिए निकाला।
Thank you sir, धन्यवाद।
आप सबका आभारी हूँ, आपकी पूरी टीम का आभारी हूँ।
नहीं, ये हमारे लिए भी बहुत अच्छा रहा कि लोनी के बारे में आपने जितनी चीज़ें बताई, ये भारत के इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, जिसके ऊपर पुरातत्व विभाग ने या सरकार ने, बल्कि हो सकता है कि लोगों की भी गलती है ही कि लोगों ने भी उस चीज़ को देखा नहीं। तो हाँ, लेकिन आपने जो जानकारियाँ दी, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आपका उन जानकारियों के लिए। तो दोस्तों, ये travel junoon का एक और व्लॉग हमारा यहीं पे ख़त्म होता है इस जानकारी के साथ, और उम्मीद करते हैं आगे और अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आएँ। Thank you so much.